नमस्कार उत्राखन की बुलिटिन में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ रिशा सिंग चले खबरों की शुरुआत करते हैं उत्राखन बीजेपी मुख्याले में बीजेपी के प्रदेश पदादिकारियों और ज्राद्धक्षों की बैठक हुई जिसकी अद्धक्षता प्रदेश अद्धक्ष मदन कौशिक ने की बैठक में सीम पुशकर सिंग धामी भी मौजूद रहे इस तोरान पार्टी की चुनावों को लेकर भावी योजनाओ और सेवा ही संग्ठन के कारों को आगे बढ़ाने को लेकर मन्थन हुआ प्रदेश अद्धक्ष का कहना है कि सभी पदादिकारियों का अपनी जनपदों में दस दिन का दौरा कराया जाएगा साथी सभी सतर विदासवा को हम कवर करेंगे और पदादिकारी करेंगे हैं नहीं आगेवत हमने पदति एक करने में दस दिन का दधिकार इस जनपद में उनका रहेगा इसके भूमे में पुरी अमकीर में दस मिलाओने टव्यम सब्सक्राइब कर दो कारेक्रम तया किया है। सब्सक्राइब कर दो किया है। वही नाले का सर्वे करने आए शहरी विकास एज़नसी के अधिकारियों नाले का कारेच चल्दे शुरू करने की बात कही है। सब्सक्राइब कर दो किया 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 है। और इसके उपर चलने के लिए इनका एक प्रयोक किया है। इसके उपर स्लिप डाल करके बाइपास के रूप में और जो लगू बेपारी चोटे हमारा बेपारी है। जो उज़ल गया है उसको बसाने का कारी किया जाएगा। और यहाँ पर एक दिन्दियल पार्क है जो जीन सीने हालत में उसको संद्री किया जाएगा। और पूरे शहर को एक सुन्दर सा सहर बनाने के लिए सीम साब का एक प्रजट है जो इससे अब निखा रहा जाएगा। सवारा जाएगा और बढ़ी असा बनाई जाएगा। पेजल मंत्री विशन सिंग चुफाल ननिताल दौरे पर पहुंचे जहां बीजेपी कारेकरता उन्हें उनका जोड़दार स्वागत किया। ननिताल राजशरा तिथी ग्रह में मंत्री चुफाल ने पत्रकार वारता के दौरान कहा कि भाष सरकार की हर घर नल हर घर जल योशन के तहट दो हजार तेश सक हर परिवार को पानी दिया जाएगा। जिसके लिए डीपी आर तैयार कर ली गई है। पेयजल मंत्री ने कहा कि जल विभाग में ज्रेई की कमी को देखते हुए इसी सब्तहा उपनल के माध्यम से जल संस्थान में रिक्ति पड़े पदों को भी भरा जाएगा। जिए बर्सात का पाल में उसमें पानी डाल हैं। जुआ जिमीन के अनदर पानी रिचार्ज हो जाएं। उन गौं में सब पानी बर्शात का पानी रिचार्ज करने के चाल खाल का काम मंडेका के अंदर करते हैं। प्रमप्रा गद्धारी नो के बाद भी जल संस्था जाने वाले पुभोकताओं से अभधर वैभार किया जाता है और वही वैपार मैंडल अध्यष्ट ने जल संस्था के अधिश्वासी अभ्यंता को हटाने की मांग की है समाधान कर रहुम्रे से ने निताल के कई सो में पानी नहीं आ रहा है इसके लिए हमने विभाग के समख से अपनी परिस्टानिया रखी लेकिन विभाग के अधिकारी इतने नकारा और निरंकुस हैं कि जनता की बास सुनने को तरीख हैं जनता से बत्तमीजी अलग से करते हैं पानी पर पानी नहीं नहीं पहर रहा हैं इसलिए इसका रिवीजन होना चाहिए और ये पनुहसे एससमेंट के अधार पर लाग होना चाहिए समय पर पानी नहीं मिल पा रहा है जिदने पानी की महातरा उनको मिलने चाहते हैं नहीं मिल पा रहे हैं और बिजले के उसके पानी के बिल ज्यादार है उसको लेकर ब्यापारी में थोड़ा सा आक्रोस है उस आक्रोस को देखते हुए उनको भी मारता किया मारता करने के बाद जल्दी से दिर्खा समाधान निकल जाएगा अब चारिक शिवारंब मुख्यमंत्री द्वारा 17 जुलाई 2021 तक किया जाएगा इस योजना में 2000 लाभार्दियों का चैन किया गया है सभी जन्पदों के जो अमारे जिला कारिकरम अधिकारी है सभी ने अपनी और से ये बताया है कि हमें लगभा लगभा पूरी पुर्देश के सर पर देखे तो करीब 200 करोण के बजट की हमें requirement है जिसकी उन्हें डिमांड करी है तो ये बजट उनको शीगर अतिशीगर जो है अवंटित करा जाएगा टाकि पैदा होने वाली बालिका से लेकर बारवी पास करने वाली बालिका को जो है वो धनवराशी मिल सके इसके साथ मैं मुखमंत्री महालक्षमे किट योजना की भी समिशा की गई है कि क्या सभी जन्पदों को मुख्वमंत्री महालक्षमे कित पहुंची है। पंद्रा करेंगे दिट्रा वार्म में करेंगे। उत्राखण में जल्दी टाटा कैंसर इंस्टिूट की स्थापना होने जा रही है जिसकी बाद राजरे स्वास्ता सिवाओं का हाल ही पदल जाएगा प्रदेश के खाती में तरी बड़ी उपलब्दी दर्सकरवाने कश्रे राजिसवा सांसत और बीजेपी के रास्टि मीडिया प्रमुख अनिल बलूनी को जाता है वही उन्होंने बताया कि स्थापना के साथ साथ ततकल उपचार के इसतर पर भी काम तेजी से चल रहा है उन्होंने ये भी कहा कि जब तक कैंसर से जूच रहे थे तब वहे लगाता राजर के हर कैंसर पीर्द व्यक्ति के बारे में सोच रहे थे कि क्या जैसा उपचार उन्हें मिल रहा है ऐसा उपचार प्रदेश के किसी भी कैंसर पीरित को मिल सकेगा रुड़की में ड्रक्स जारुकता अभियान के तहट कॉंग्रेस कारे करता हुने एस पी दिहाद को ग्या पंट सौपकर नशीले समान की बिक्री पर लगाम लगाने की मांग की है वहीं कॉंग्रेस से पदादिकारी उन्हें प्रदेश में लगातार बढ़ रहे नशे की मामलों को राजे सरकार की विफलता बताया उन्होंने कहा कि युवा पीडी नशी की ग्रफ्त में है और सरकार के पास ऐसी कोई नीती ही नहीं है जो इन नशा माफियां पर शुकांचा कस सके पर शुकांचा की विफलता है क्या कर रही है इनके पास इतना बड़ा बहुमत है इतना प्रचंड बहुमत से लोग सरकार में है इनका काम है कि इसको बढ़ने से रोके इसको एकदम जैसे ही इसका सबसे पहले सूच ना मिली थी इसे समय अगर यह सही कारवाही की जाती है अगर पूरा सिस्टम लगाया जाता तो आज इतना इतना व्यापक रूख से ना फैलता आज इतनी बरबादी की कागार पर ना आया और साधू सतों की सरवोचर संस था अखिल भारती अखाड़ा परिश्रत ने उतर प्रदेश की यूगि सरकार की नई जवन संख्या नेती का स्वागत किया है साथी तेजी से बढ़ती जन संख्या पर गहरी चिंतावी जाहिर की है अखिल भारती अखाड़ा परिश्रत की अध्यक्ष महंत नेंदर गिरी ने कहा कि देश और प्रदेश में हो रहा तेजी से जन संख्या विस्फोट कई प्रमुक समस्याओं का कारण भी है इसलिए यह बेहत जरूरी है कि लगातार बढ़ वही जन संख्या पत्त का रोक लगाई जाए महंत नेंदर गिरी ने मांग की है कि सरकार जन संख्या नियंतरन के लिए सक्त कानून बनाए और वही नई जन संख्या नीती का मुस्लिम धर्म गुर्वों द्वारा व्रोध करने पर भी नेंदर गिरी ने चमकर निश्वाना साधाए उनकी तीन-तीन ओरते होती है अगर वो कहेंगे कि मेरी पहली अवरा से दो बच्चा पैदा हुए दूसरी से दो बच्चा हुए तिसरी दो हुए तमरे इच्छा हो जाएंगे तो नहीं ऐसा नहीं यह पूरुफ सेकर है न तो आप चाहे चार बीवी रखिए चाहे पांक बीवी रखिए लेकिन गिंती बच्चे की दो ही होगी दो ज़्यादा पैदा करेंगे आप तो उसको न तो औरजने का अधिकार रहेगा न संख्या की मुख में आएंगे आप और चुनाव लड़ने का विदकार नो हो ऐसा कानूर बना जाए तो देश का खला होगा सितार गंज शक्ती फार्म के रहने वाले 14 साल की युवक की नदी में नहाती समय डूबने से मौत हो गई आपको बता दे कि युवक दोस्तों के साथ नदी में नहाने काया हुआ था जहां अचानक युवक नहाती समय नदी में डूबने लगा वही आसपास के लोगों की मदद से युवक के दोस्तों ने उसी नदी से बहार निकाला कर और अस्पताल लेकर आये जहां डूबने चांच के बाद उसी इम्रत खोशित कर दिया वही युवक की मौत से परेजनों में कोहरान चाया हुआ है मजली मर ने आय थे उनको जब दिखा गया तो वो जो है लेकर होश्पिटल के सामधिक होश्पिटल में वह भी इम्रत खोशित किया है उसके बाद जो है अविवा को लगा की मरा या नहीं मरा तो पूरे जो है उसके बाद ज़वन डाक्टर के पास गए और उनहें भी मरत और बहुत दुखत गर्फना है जोदाशल का लगा है जिनकी मा की गोचे अपना बच्चा चीन जाता है वो बहुत दर्थनाक है बहुत दुखनी है औरी में मौनसो सीजन के दौर में कई आपदा प्रभावित लोग ठतिकरस्त मकानों के मुआपसे के लिए इन दुनों दरदर भटकने को मश्बूर हो गई है लेकिन जुलेका प्रशासन ये तक तैय नहीं कर पा रहा है कि प्रभावित मुआपसे की दायरे में रख सके मुआपसे के लिए मुख्याले और आपदा प्रवंदन केंदर के चकर भी लगा रहे हैं हलाकि जुलादिकारी ने ये भी बताया कि जो परिवार मुआबजी से वंचित रह गए हैं उन्हें भी मुआबज़ा मिलेगा इसके लिए शासन को पत्राचार भी किया जा रहा है ताकि बरसाथ के दुनों में प्रवावितों को उचित मदद दिलाई जा सके नहीं था मैंने आप तब में सिकाइट दरुज करवाई उसके बाद भी मुझे कोई आर्थिक साहता नहीं मिल पाई उसके बाद मैंने पटवारी जी भी यहां मोका करने के लिए आए उन्होंने भी अपनी यह मकान की फूटू फटू लेके चले गए उसके बाद में अभी त से चदरें मां के लेगे आया और कुछ अपने वाहिबंदों के लिए भी बोला क्योंकि मेरे बच्चे बहुत परिसान थी जितना भी हमारा एस्डियारिफ के अंदर गजह मुआवजा उपलप्त कराते हैं उसका जो मानक होता है उसको एक बार परिक्शन करवा लेते हैं त सदर्वित करते हैं ताकि उस पर भी साहनमोती पुरों विचार शासंदर किया जाएं हम लोग जितना प्रकर हमने निर्देश ले दिया है कि SDM सरपर तैसे सरपर जैसे घटना की जानकारी प्राप्त होता है ततकार उसका प्रेक्शन करते वे प्रस्ता हो हमको जल से लुप लोगों ने साकेंड डोस लगवाई जबकी करीब 200 लोगों को वर्क्सिन की फर्स डोस दी गई CSC प्रिभारी डॉक्टर अनिल वर्मा ने बताया कि विभाग का मकसद सीदे सीदे यह है कि जल्द से जल्द शत प्रतिशत लोगों को पहली और दूसरी डोस लगवाकर लक्षर हासिल कर लिया जाए ताकि कोरोना वारिस को पुरी तरीके से मिटाया जा सके कोबिट की दौरान उत्रखन और उत्रप्रदेश के बॉडर पर बरती जा रही चौक सी लोगों के लिए मुसीबत का सबब बनी हुई है और वही काशिपूर से लगे यूपी बॉर्डर पर कोरोना गाइडलाइन्स के तहट प्लेस सक्त चेकिंग कर रही है जिससे बॉर्डर से गुजरने वाली लोगों की जे पर अनैतिक बोच पर रहा है क्योंकि टाइंपो और यी रिक्षा मे सफर करने के लिए चालकों की ओर से मनमानी पैसे बसूले जा रही है जिससे लोगों को फारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है लगा देते हमें तो हम यह जानना चाहते छोड़ शोड़े बच्चे वाले कितने लोग देखो बेपरेशान हो के दूसरी गाड़ी में जा रहे हैं तो करोना है क्या या उस बस में करोना है रो बताईए हमें आप इतने पपलिक परिसान हो और हम लोग भी परेशान है पपलिक आवगन जो है लगातार जारी है और शाशन के निदेश है उनसार जैसे समय समय पर जो अशोड़ी होती है उसके तहती बॉर्टर पर हमारे दोरा जो है सगन चैकिंग के करवाई की जा रही है और आप तो जो भी भारी राज्ये से आने वाले लोग है उनके लिए और अगर वो इनकी नेगेटिव रिपोर्ट लेके आते हैं और पोर्टल पर रेशेशन लेके आते हैं तो उनको जाने दिया जाएगा उनको रोपा नहीं जाएगा तोसी के साथ उत्राखन के बिलेटिन में तना ही देश दुनिया की तमाम खाबुकले देखते रहे हैं न्यूस इंडिया